विजयादशमी की आप सभी दर्शकों को ढेर सारी शुभकामनाएँ। Dashahra पर पूरे दिन भर अबूझ मुहूर्त रहता है, इसीलिए सारे काम बड़े आसानी से संपन्न हो जाते हैं। यह एक ऐसा मुहूर्त वाला दिन है जिस दिन बिना मुहूर्त देखे आप कोई भी नया काम शुरू कर सकते हैं। इस दिन दसों द्वार दसों दिशाओं का खुला होता है। तो आश्विन शुक्ल पक्ष की दशमी को मनाए जाने वाला यह त्यौहार विजयादशमी या Dashahra, जिसके नाम से हम इनको जानते हैं। और इस दिन नीलकंठ भगवान का दर्शन करना अति शुभ होता है, क्योंकि माना जाता है कि भगवान शिव नीलकंठ के रूप में पृथ्वी पर आते हैं। तो उनका दर्शन तस्वीरों में ही सही पर कीजिएगा जरूर। अब यहाँ से चूँकि देखिए Dashahra के दिन भगवान श्री राम की पूजा का भी दिन है और इस दिन घर के दरवाजे को फूलों की मालाओं से सजाया जाता है। घर में रखे अस्त्र शस्त्र वाहन की भी पूजा होती है और बहुत ही पावनता के साथ संपन्न करने वाला पर्व है। नौ दिनों तक जो माँ की आराधना आपने की, इसके बाद भगवान श्री राम ने दसवीं के दिन ही लंकापति रावण का वध किया था और तभी से Dashahra मनाया जाने लगा। वैसे तो रावण बहुत ज्ञानी पंडित था, लेकिन अहंकार उसे सीता का हरण किया और लंका ले गया। अब चूंकि रावण को युद्ध में परास्त करके उसके रावण को चूंकि इस दिन विजयादशमी के दिन श्री राम ने रावण का अहंकार चूर किया था, तो रोजमर्रा के जीवन में अहंकार का त्याग करना आवश्यकता है, इसलिए इस दिन आप अहंकार का त्याग जरूर कीजिएगा। भगवान श्री राम जो हमारे आराध्य हैं, अब भगवान श्री राम और हनुमान जी, हनुमान जी की भी पूजा विशेष तौर पर Dashahra के दिन की जाती है। कुछ विशेष टोटके किए जाते हैं और विजयादशमी पर शमी वृक्ष की पूजा भी होती है। इस दिन अपनी अपनी क्षमताओं के अनुसार लोग खरीदारी भी करते हैं। अगर किसी को कुछ चाहिए, वाहन, कपड़े, बर्तन, सोना, चांदी, तो Dashahra के दिन खरीदना पसंद करते हैं। रावण के पुतले भी जगह जगह बनाकर इसी दिन जलाए जाते हैं। तो Dashahra के दिन का महत्व बहुत सारे हैं, लेकिन आखिर इस, इस दिन क्या खाएं कि जीवन में खुशियां चली आए, जीवन के तमाम परेशानियां समाप्त हो जाए। पूरे नौ दिनों तक माता रानी को आपने मनाया और नौ दिनों तक पान नहीं खाया जाता है। नवरात्र के नौ दिन भूल कर भी पान नहीं खाना चाहिए, लेकिन जैसे ही विजयादशमी की तिथि आती है तो इस दिन पान जरूर खाएं। दिन में ना खाएं तो ना खाएं, कम से कम रात में खा ही लें। रात में पूरे परिवार के साथ पान खाइए, सिर्फ खुद खा लिए नहीं, सबको खिलाइए, खुद भी खाइए, क्योंकि पान खाना शुभ माना जाता है, खुशियाँ लाता है। धन्यवाद।